दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले एक एनिमी सेट अप जो की ओबीटो उत्या की उपर होने वाला है यहाँ पर आप होम स्क्रीन देख सकते हूँ एकदम प्रीमियम देखने को मलती है यहाँ पर वालपेपर की डीटिलिंग देख सकते हूँ साहते विजिट कमबीनेशन एंड आइकन कमबीनेशन भी काफी जदा सूपर है तो वीडियो काफी जदा मेशिंग होने वाली है सब कुछ डीटेल में बात करने वाले है वीडियो को लाइक कर देना एंड कोमेंट कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं अब देखो सेटप को क्रेट करने के लिए आपको यहाँ पे कुछ बेसिक सेटिंग्स करना पड़ेगा ज्यादा इंपोर्टेंट सेटिंग्स नहीं है बोटम में चार या फिर पांच आइकन्स को एड़ कर लिना अब देखो यहाँ पे हम दो ट्रिक का यूज करेंगे अधर कर रहा है अगर आपके स्मार्टफोन में हाइपर वैस है तो आप कोई भी एक डिफ्रेंट पिंक आइकन्स का यूज कर सकते हो यहाँ पे अपको पिंक नियोन थीम का यूज करना है और यह वाली थीम आपके सामने ओपन हो जाएगी उसके बाद कस्टमाइज वाले पर अप्लाई कर देना अब देखो जैसे मैंने इसको अप्लाई किया कुछ स्टैप का होम स्क्रीन का एनटरफेस देखने को मलता है अब देखो आपको क्या करना है प्ले स्टोर अप्लिकेशन और अडर याइज की ब्रबात कर रहा हूं तो ऐढको यहाँthe सर्च बार में देखने को मिलेगा तो उसको आप डाउनलोड कर सकते हो, इसली आपको डाउनलोड हो जाएगा तो डाउनलोड कर लेना, उसके बाद एक application आपको सभी स्मार्टफोन में डाउनलोड करना है, इसका नेम देखने को मलता है KWGT Custom Visit Maker, फर्स्ट नंबर पर देखने को मिलेगा ये वाला application है, अब देखो मैं आपको पहले ही बता दू, ये वाला application आपको paid version देखने को मिलेगा, इसको आप Google से या टेलेगराम से बिल्कुल फ्री निकाल सकते हो, मेरे टेलेगराम गुरूप से, अब उसका लिंक आपको इस वीडियो के description box में मिल जाएगा, तो आप जाके download कर लेना, उसके बाद, अब देखो आपको क्या करना है, widget को कैसे import करोगे, तो तीनों application को आप download करके install कर लोगे, तो उसके बाद आपने यहाँ पर screen के उपर zoom in करना है, देन widget वाले option के उपर click करना है, अब देखो जैसे click करोगे, आपको नीचे की तरफ थोड़ा scroll करना है, यहाँ पर custom widget देखने को मिलेगा, one into one की widget को add कर देना, अब देखो add करने के बाद इसके size देख सकते हो आप, यहाँ पर देख सकते हो first, second, third and fourth, यहाँ पर चार्ड लेर में कुछ इतना करना है, उसके बाद first, second, third and fourth, चार्ड लेर में यहाँ पर कुछ इतना कर लेना, अब देखो size अगर छोटा होगा तो मैं करवा दूँगा, यहाँ पर जो भी default widget आपने home screen में add कर रखे, उसको remove कर देना, अब देखो आपको पहले home screen wallpaper को change करना है, तो home screen wallpaper के लिए हम ये वाला wallpaper यूज़ करेंगी, काफी एची detailing देखने को मिलती है, यहाँ पर आप देख सकते हो, अब कुछ लोगों को यहाँ पर यह AI enhance वाली wallpaper पसंद नहीं आएगी, जो normal wallpaper है, वो भी मैं आपको दे दूँगा, तो उसको आप apply कर सकते हो, अब यहाँ पर मैं इसको apply कर रहा हूँ, तो set home screen wallpaper कर देना, एंड यहाँ पर आपके सामने कुछ इस tab का interface देखने को मिलेगा, अब देखो इस video के description box में, आपको एक widget का link देखने को मिलेगा, और एक wallpaper का link देखने को मिलेगा, तो दोनों को download कर लेना, अब देखो widget को download करने के बाद, एक यहाँ पर आपको permission देना पाड़ेगा, जो कि KWGT custom widget application में देखने को मिलता है, यहाँ पर इसके उपर tap करके रखना, एप information के उपर click करना, यह वाला application है, आप देख सकते हूँ, उसके बाद आपको यहाँ पर एक permission का option देखने को मिलेगा, इसके उपर tap करना, अब देखो यहाँ पर आपको files और media वाला folder देखने को मिलेगा, तो इसको allow कर देना, अब देखो हो सकता है कुछ smartphone में यह वाला folder, इस storage के नाम से देखने को मिले, तो उसको उन कर देना, उसके बाद वापत से आपको यहाँ पर tap करना है, आप देखो यहाँ पर tap करने के बाद, आपको एक option देखने को मिलेगा, इमपोर्ट का, अब यहाँ पर क्लिक करना, यहाँ पर क्लिक करने के बाद, आपको इस वीडियो के description box में मैंने आपको बताया था widget देखने को मिलेगी तो कौन से widget है यहाँ पर आप देख सकते हूँ CZ200 के नाम से देखने को मिलती है यह वाले widget आप download कर लेना अब यहाँ पर download करने के बाद इसके उपर आपको click करना है जैसे आप click करोगी library वाले option में यह वाले widget import हो जाएगी आपको 5-10 second का wait करना है अब देखो यहाँ पर मेरी widget आ चुकिए आने के बाद आपको size को कुछ भी set नहीं करना है already मैंने set कर रखा है आपको यहाँ पर save का icon देखने को मिलेगा बस इसके उपर आपको click करना है आप देखो कुछ लोग अगर आप widget के उपर tap करोगे तो widget open हो जाएगी तो आपको यहाँ पर touch वाले option के उपर click करना है और यहाँ पर books खाली देखने को मिलेगा इसके उपर click करके यहाँ पर delete कर देना और उसके बाद आपके सामने यहाँ पर वापास सेव कर देना और विजट के उपर आप click करते हो तो आपके सामने open नहीं होगी कुछ इस type का home screen आप अपने phone में easily apply कर सकते हो और यह किसी भी phone में work करेगा चाहे आपके पाई Xiaomi, Redmi, Oppo, Vivo, OnePlus या फिर other Android devices उसमें भी work करेगा आप देख सकते हो complete enemy home screen है जो की Obito उचिया की देखने को मिलती है काफी amazing आपके यहाँ पर देख सकते हो wallpaper में detailing भी देखने को मिलती है आप देखो low screen को यहाँ पर मैंने customize नहीं किया हो सकता है आने वाले कुछ दिनों में एक और Obito का setup में लेके आ जाओं तो उसका वेट जरूर करना यह था एक छोटा सा homemade screen setup अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना मिलता है किसी और interesting topic के साथ दबतक के लिए बाई बाई